Hello guys, tarot with mother universe में आपका स्वागत है। कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, अपने और को पॉजिटिव किए हुए होंगे। गाइस, आज हम जो रीडिंग कर रहे हैं उसका टॉपिक है आपका socha hua Kam banega या नहीं, आपका इम्पॉसिबल लगने वाला काम बनेगा या नहीं। ये एक general reading है गाइस, हो सकता है आपके साथ resonate करे ना करे, जो बात आपकी condition के अनुसार आपको resonate करती है उसे प्लीज़ रख लीजिएगा, बाकी को जाने दीजिएगा। तो देखते हैं आपका socha hua Kam banega या नहीं, आपका इम्पॉसिबल लगने वाला काम बनेगा या नहीं। ये एक timeless reading है गाइस, तो आप जब भी इसे देखोगे ये आपको हेल्प करेगी। Okay, oh my god, first card wheel of fortune. Okay okay okay, बहुत ज़्यादा जल्दबाजी है किसी काम को करने की। ओके, पहला कार्ड आया wheel of fortune. Definitely guys आपका काम बनेगा। Three of swords. Okay guys, देखो अभी बहुत ज़्यादा परेशान हो, अभी आपको दूर दूर तक संभावनाएं नहीं लग रही किसी काम को लेकर, आपका मन जो है ना बड़े बड़ा परेशान है, लग रहा है कि काम बनेगा नहीं बनेगा नहीं, या आपको ऐसा भी लगता है, या कई बार आपने ऐसा भी कहा है कि आपका भाग्य आपका साथ नहीं देता, या ये भी हो सकता है गाइस, ये जो भी काम आप जिस भी काम के बारे में सोच रहे हो ना, कहीं ना कहीं इसके संबंध में एक चीज़ आ रही है कि जब कभी भी आपको लगता है ना कि इस समय में ये आपका काम बन जाएगा, वो काम जा रहा है डीले में, मतलब ये ऐसा काम है जो समय बहुत ज़्यादा ले रहा है। व्हील ऑफ फॉर्चून का मतलब एक वक्त के बारे में, एक डिवाइन टाइम के बारे में, एक डेस्टिनी के बारे में, एक फिटेड चीज़ के बारे में कहता है, है ना, कि यहाँ पर आपकी किस्मत का साथ देना बहुत ज़रूरी है। इस काम के बारे में मैं आपको एक बात बताऊँ गाइस कि ये काम आपके लिए किस्मत लेकर आएगा, या ये कह लो कि ये काम ऐसा है कि मतलब होता है ना कि कभी-कभी कि कोई काम बहुत अच्छा होता है और उसकी वजह से उस काम में बाधाएं बहुत क्रिएट होती है। ये आपका जो भी काम है, चाहे ये आपकी पर्सनल लाइफ को लेकर है, प्रोफेशनल लाइफ को लेकर है, ठीक है, जो भी आपका काम है ना, ये जा रहा है डीले में, ये वक्त बहुत ले रहा है आपका, कहीं ना कहीं आपका दिल उसी वजह से डर रहा है। और अभी के हालात कुछ ऐसे हैं जहाँ पर ऐसा आपको प्रतीत होता है, ऐसा आपको लगता है कि ये काम आपका बनेगा नहीं। फिलहाल तक के आपके मन की सिचुएशन यही है। हो सकता है एक समय में आपको लगा था, जैसे मैंने कहा ना कि जैसे ही आपको लगता है कि अब ये काम पूरा होने वाला है या अब ये बन जाएगा, वैसे वो डिले में चला जाता है, वो दिल दुखा जाता है। अब देखते हैं आगे क्या आता है। फिलहाल तक में एक बात आई है गाइस, काम आपका बनेगा, चाहे देर सवेर लगे, ठीक है, लेकिन काम आपके बनने की संभावनाएं पूरी है। आपका भाग्य आपका साथ देगा गाइस, डेफिनेटली आप एक्शन लेने को तैयार हो। मतलब एक बात कहूँ गाइस कि जितनी भी इस काम में रुकावटें आ जाए, बाधाएं आ जाए, लेकिन अभी आपकी सिचुएशन ऐसी है कि आपने ठान लिया है, जैसे कहते हैं ना कि लक्ष्य को भेदना ही भेदना, अर्जुन वाली वो जो तीर है ना, वो आपने अपने तरकश में ले रखी है गाइस।
कि अब कैसे भी करके मुझे एक्शन लेना और इस काम को बनवाना है, चाहे ये कितना भी डीले में जाए, कितना ही समय लगे, लेकिन एक कहता है ना कि खुद का साथ भी उस काम में मिल जाना और भाग्य आपका साथ देगा गाइस। मे भी हो सकता है कि कुदरत आपकी इस बात को लेकर ही परीक्षा ले रहे हैं कि आप इसके लिए कितना फोकस रखते हो या कितना जुनून रखते हो, जज्बा रखते हो, है ना। कहीं ना कहीं मैं एक बात कह दूँ कि आगे चलकर ये आपका जो भी काम है, काम में आपको सफलता डेफिनेटली मिलेगी। अभी की सिचुएशन में देखो, ये बताते हैं कार्ड कि अभी की सिचुएशन में आपका दिल डरा हुआ भी है, इनसिक्योरिटी भी ले रखा है, परेशान भी है और कहीं ना कहीं ये भी लगता है नहीं बनेगा। फिर भी आप अपनी तरफ से जो कोशिश करते हैं कर रहे हो ना, वो देखो कामयाबी कैसे मिलती है, है ना। Okay, judgement, justice guys, definitely बहुत दिल दुखाया है, बहुत समय गवाया है। ये एक बात कहूँ गाइस, मान कर चलो, मान कर चलो ये डिवाइन की कोई प्लानिंग इसमें है, डिवाइन की, डिवाइन की कोई स्ट्रेटेजी इसमें चल रही है गाइस। ये आपका जो भी काम है बड़ा अच्छा है गाइस, मतलब इसकी कह सकते हैं परीक्षाएं समय समय पर बहुत ज़्यादा हुई। ये भी हो सकता है कि फिनेंशियल मैटर को लेकर आपकी दिक्कतें बहुत ज़्यादा चल रही है। मैम काम स्टार्ट करते हैं, उसमें पूरी जी जान लगाते हैं, मेहनत करते हैं, लेकिन रिवॉर्ड नहीं मिल रहा। एक बात मैं कहूँ गाइस, आपको डेफिनेटली आगे चलकर डिवाइन की ब्लेसिंग आपको ऐसे मिलने वाली है, आपके साथ इस मामले को लेकर जस्टिस होगा। या अगर आपका कोई पर्सनल मैटर है ऐसा कुछ जिसके संबंध में आपके मन ही मन में कोई इच्छा दबी हुई है, हाँ, उसके बारे में मैं एक बात कह दूँ कि जो भी काम आपको लगता है, है ना, कि इम्पॉसिबल है, ये पॉसिबल होकर रहेगा। ये बहुत बड़ा जस्टिस लेकर आ रहा है गाइस, बहुत बड़ा जस्टिस है गाइस ये किसी के साथ सच में। मतलब मैं मैं एक बात बताऊँ, मुझे यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि जैसे कोई एक काम होता है ना, सुनना समझना, मुझे यहाँ पर क्लैरिटी नहीं मिल रही है, जो आगे कार्ड्स के ज़रिए मैं समझने की कोशिश करूँगी कि आखिर ये मुद्दा है क्या, ठीक है ना। ऐसा लग रहा है कि जैसे कोई एक काम आपका ऐसा है जिसे आप कई वर्षों से करना चाह रहे हो, ठीक है, और उस काम को न करने देने के लिए वो काम आपका सार्थक ना हो जाए, इसके लिए इतनी भयंकर रुकावटें और इतने सारे लोगों के द्वारा कहते हैं ना कि बहुत ज़्यादा रुकावटें का, रुकावटों का आना, कहीं ना कहीं उस काम को लेकर आपके साथ अन्याय होना, हम्म, ये चीज़ें आपके साथ बहुत ज़्यादा हुई है गाइस। लेकिन एक बात कहूँ, ये कुदरत का न्याय ही अलग होगा।
ये जो भी काम है, मे भी हो सकता है आपकी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उसको निभाने के लिए, उसके दायित्व का निर्वाह करने के लिए आपके, आपकी परीक्षाएं इस तरीके के लिए जाती है या इस ऐसी सिचुएशन में आपको डाला जा रहा है कि आप वहाँ पर अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी का निर्वाह कर पाते हो, नहीं कर पाते हो, दायित्व का निर्वाह कर पाते हो, नहीं कर पाते हो। देखो कुछ चीज़ें फेटेड है, लिखी हुई है, है ना। चाहे आपको इम्पॉसिबल लगे, चाहे परिस्थिति कितनी भी विपरीत क्यों ना हो जाए, चाहे कोई आपको हेल्प मिले ना मिले, चाहे आपको अकेला ही चलना क्यों ना पड़े, लेकिन जो काम जिस समय जिस स्थान पर होना लिखा हुआ है वो तो होकर ही रहेगा, चाहे उस काम को रोकने की कोई कितनी भी कोशिश कर ले। एक बात कहूँ, जैसे होता है ना कि यहाँ क्या लग रहा है सिचुएशन, क्लियर वे में बताऊँ, यहाँ पर थोड़ा जैसे कहते हैं ना रहस्यमय तरीके से कुछ चीज़ें लग रही है। सच्ची कह रही हूँ मैं कि लोगों के सामने चीज़ें ये दिखाई जाना, ठीक है, और हो कुछ और जाना, मतलब समझ रहे हो। अभी हो सकता है आपके हालात कुछ ऐसे होंगे जो बड़े तकलीफदायक है, बड़े दुखदायक है, या फिर ऐसा जो सहन करने योग्य नहीं है, या अभी आपकी स्थिति टावर मोमेंट जैसी आपको लग रही होगी, है ना। या हो सकता है टावर मोमेंट आपकी लाइफ से निकल चुका है और अभी के हालात उससे जूझते हुए, उस सिचुएशन से बाहर आ, आने के बाद में जो बिगड़े हुए हालात होते हैं उससे जूझ जूझ कर कोई इंसान आगे बढ़ता ना, मे भी हो सकता है वो हालात आपके हैं। ये जो बड़ा न्याय आपके साथ हो रहा है या ये जो काम आपका बन रहा है ना, उससे पहले टावर मोमेंट आपने डेफिनेटली भोगा है, कोई डेथ वाला मोमेंट आपने डेफिनेटली भोगा है, तब ये आपके साथ जस्टिस या जजमेंट का या डिवाइन टाइम जो है आपका फिटेड कोई टाइम है ना, वो आया गाइस। मतलब कहते हैं ना, बहुत थक हार कर अपनी बहुतों कोशिश करने के बाद में, जी जान लगाने के बाद में कोई यहाँ तक पहुँचा है। स्पेशली मैं एक बात कह दूँ कि एक होता है ना कि कोई बंदा मंजिल तक पहुँच जाता है, कोई मंजिल इस काम के ज़रिए आपको मिलेगी। अगर आपकी लाइफ का कोई पर्पस है उसे आप समझ जाओगे। हम्म? कहा ना, थोड़ा रहस्यमय तरीके से, थोड़ा अलग, वरना इतने सारे लोग इस काम के बीच में बाधक क्यों बनते? समझो, आपको सोचने की कोशिश करो। नॉर्मली कोई चीज़ होती है ना गाइस, या नॉर्मल अगर कोई सिचुएशन होते हैं ना तो उसमें इतना ज़्यादा नहीं होता। डेफिनेटली कोई ना कोई आ, कोई ना कोई स्पेशल बात होती है, ख़ास बात होती है। इतने सारे लोग बाधक बनने की कोशिश करेंगे, ऐसी ऐसी सिचुएशन पल पल हर पल हर एक मोड़ पर बनती है। ये आसान थोड़ी ना होता है गाइस, या ये नॉर्मल बात नहीं होती। तो उतना ही आपको स्ट्रॉन्ग किया जा रहा है, उतनी ही मजबूती आपको दी जा रही है और उतना ही आपका दिमाग जो है, आपका साथ जो है ना, आपका साथ दे रहा है। कितनी भी विपदाएं क्यों ना आ जाए, कितना भी बाधा क्रिएट क्यों ना हो जाए, मुझे मेरा ये काम करना है, करना है बस। चाहे इम्पॉसिबल लगे, लेकिन मैं अपनी ड्यूटी को उसी आधार पर निभाने की कोशिश करूंगी या करूंगा।
और जो धर्म की राह पर होते हैं ना, जो इस तरीके से अपनी ड्यूटी को, अपने कर्तव्य को निभाने की कोशिश में लग जाते हैं, जुट जाते हैं ना, जजमेंट जस्टिस क्यों नहीं होगा भाई? हम्म, डिवाइन उनकी तरफ से एक्शन क्यों नहीं लेंगे? अरे अभी तो आपको डिवाइन के बहुत से खेल देखना बाकी है गाइस, है ना। इतनी परीक्षा ली है, प्यार भी कितना बरसता है वो देखो। एक बार होती है गाइस परीक्षा कि कोई इंसान कितना कहता है और वक्त आने पर किसी बात पर कितना खरा उतरता है, ये भी तो देखा जाए। और ये टेस्ट आपका हुआ है इस समय के दौरान गाइस, जहाँ दिल दुखा हुआ है, खुद की भी चिंता है, लेकिन अपनी चिंता को इग्नोर करके काम कर रहे हो। यहाँ सच कह रही हूँ गाइस कि कुदरत का, डिवाइन का, आपकी किस्मत का साथ आपको भरपूर देखने को मिलेगा। आपको ब्लैक और वाइट कलर जो है ना, ये दोनों दिखते होंगे। इसके अलावा जोड़े में बर्ड्स का दिखना ये डेफिनेटली है। जो भी अगर आपको लगता है ना कि आपकी लाइफ का कोई पर्पस है, उसे मैं समझ नहीं पा रही, उसे मैं समझ नहीं पा रहा हूँ, हम्म, और फिर भी आप अपने हिसाब से एक इंसानियत के नाते कुछ भी अच्छे काम करने में लग जाते हो कि मुझे ये करना है। हो, हो सकता है कि धीरे धीरे मैं उस स्थिति पर पहुंच जाऊं जहां मुझे ये समझना है कि मेरी एनर्जी क्या है और मुझे क्या करना है, मेरा मकसद क्या है। वो चीज़ें बहुत निकट हो गाइस, बहुत निकट हो, मैं सच कह रही हूँ। थकना मत और टूटना मत, है ना। अगर लाइफ में उतार चढ़ाव चल रहे हैं ना, इतना दिमाग में रखो कि अगर मेरे मालिक मेरे साथ है, कैसी भी भयंकर परिस्थिति क्यों ना है, उससे बाहर मुझे मालिक निकाल लेंगे। पहला ही कार्ड व्हील ऑफ फॉर्चून, ये ना केवल मैं सच कहूँ ना, मुझे आपके लिए ना केवल आपकी किस्मत के साथ के बारे में बताया जा रहा है, यहाँ पर कहा जा रहा है कि कोई इतना सौभाग्यशाली है कि ये समझ लो कि वो बच्चा, बच्चे का हाथ जो है ना मालिक ने पकड़ा हुआ ही है। तो कैसी भी विपदा क्यों ना आ जाए, कैसा भी संकट क्यों ना आ जाए, वो बच्चा हमेशा जीतेगा। ये फिटेड है, ये लिखा हुआ है। पिछले जन्मों के कोई अच्छे कर्म होंगे आपके, कोई पुरानी ओल्ड सोल रही होगा इस, जिसमें जानकारी भी बहुत है, नॉलेज भी बहुत है। शायद आपकी एज कितनी भी हो गाइस, लेकिन एक बात कहूँ, उस एज से परे आपकी थिंक है। और ये कमेंट आपको मिला भी होगा, है ना, डेफिनेटली ये कमेंट मिला होगा। या फिर आप जिस तरीके से बात करते हो ना, लोग एक बार एक बार आप पर नज़रें ठहराते हैं। नज़रें क्यों ठहराते हैं? आपकी आंखों में झांकने की कोशिश करते हैं, आखिर इस बंदे ने इतना क्या सहा है। और अगर आपकी तकलीफ़ों के बारे में पता नहीं है तो दिमाग में यही आता है, कोई पुरानी सोल है भाई, है ना। यही रीज़न है गाइस कि जो मैं ये समझाना चाहती हूँ ना कि ये पहला कार्ड कहता है कि डिवाइन का और वक्त का, यूनिवर्स का, मालिक का साथ आप पर है, जो आपके ऊपर आने वाली हर नकारात्मकता को काटे, आपका बाल तक बाका ना होने दे, है ना। वो सुरक्षा का घेराव आपके लिए बना रहे, है ना जी। एक बात मैं कहूँ आपको कि आप अपना काम जो जल्दी बनवाना चाहते हो, ये जो भी काम है ना, इसके बीच में अगर कोई भी रोड़ा रुकावट आती है, सबसे पहले मैं एक बात कहूँ, या भ्रम की स्थितियाँ उत्पन्न होती है ना, सबसे पहले कि अगर आपके घर में कोई फटे पुराने जूते आपने रखे हुए हैं तो सबसे पहले उनको बाहर निकालना, ये आपके राहु को ख़राब करती है और आपको भ्रम वाली स्थितियों में ले, ले जा ले जाती है, आपको भ्रम वाली स्थितियों में ले जाती है। तो सबसे पहले ये चीज़ करना। दूसरा, आपका संघर्ष कम करने के लिए अपने जूतों को साफ सुथरा रखना गाइस, ठीक है। मतलब ये चीज़ें जो होती है ना, मानकर चलो गाइस, एक बार ट्राई करके देख लेना, दो तीन बार में ही आपको फ़र्क नज़र आ जाएगा कि हाँ मैम थोड़ा संघर्ष हमारा कम होने लगा है। ये चीज़ें वाकई में काम करती है गाइस। और एक बात कहूँ, जो अभी रीडिंग लेकर बैठे कि क्या आपका ये काम बनेगा नहीं, कितना भी इम्पॉसिबल लगे, ऐसा लगे इस जन्म में पूरा नहीं हो सकता, है ना, वो काम आपका बनेगा, वो पॉसिबल होकर रहेगा, क्योंकि ये आपके भाग्य में है, ये आपके डिवाइन टाइम पर निर्धारित है, ये आपका फिटेड काम है, ठीक है। अभी इस मुद्दे को लेकर लोगों ने आपका दिल दुखाया है, लेकिन मानकर चलो किस्मत, भाग्य, विधाता, मालिक इस तरीके से साथ देंगे, इस तरीके से आपके लिए प्लानिंग करेंगे कि लोगों के सामने परिस्थितियां कुछ और जाए और आपका काम बन जाए, ताकि कोई रोड़ा ना बने। स्ट्रेटजी चलानी ही पड़ेगी गाइस इस काम में, तभी ये काम बनेगा। और ये स्ट्रेटजी आपसे नहीं बनेगी, ये बनेगी मालिक से, क्योंकि यहाँ उनके द्वारा जस्टिस की बात कही गई है, है ना जी। बहुत जल्द बनने वाला है गाइस, चिंता ही मत करो। अगर अभी भी लग रहा है ना नहीं बन रहा मैम, नहीं बन रहा, डीले में जा रहा है, मे बी हो सकता है कि इस काम के अलावा, आपकी पर्सनल लाइफ के अलावा, अगर प्रोफेशनल लाइफ को लेकर अगर आप कोई डील कर रहे हो, वो बार बार डीले में जा रही है, या कोई ज़मीन का मुद्दा ऐसा है जो आपका बन नहीं रहा है, या कोई मकान खरीदना है वो हो नहीं रहा है, आपका भाग्य का साथ आपको इतना अच्छा देखने को मिलेगा। मतलब अभी क्या सिचुएशन है पता है, अभी आपको भी एक कहता है ना कि भ्रम वाली स्थिति में रखा गया गाइस। मे भी हो सकता है कि आपका व्यवहार कुछ ऐसा होगा कि खुशी के मारे आप अपने मन में जो भी होता है ना वो बोल देते हो सामने वाले इंसान को, ये नहीं सोचते कि वो मेरा राज लेने की कोशिश कर रहा है या मुझसे बातें लेने की कोशिश कर रहा है।
आप में वो छुपाने वाली बात है ही नहीं कि कभी किसी से कोई बात छुपानी हो या आ, किसी को पूरी तरीके से कोई बात ना बतानी हो, शायद हो सकता है आपके व्यवहार में वो नहीं होता गाइस। मतलब होता है कुछ लोग एक्सपर्ट नहीं होते झूठ बोलने में या बातें छुपाने में एक्सपर्ट नहीं होते। मतलब होता है गाइस कि काफ़ी सारे लोगों में ये कि हंस ले मुस्कुरा ले बात कर ले तो मन की बात निकल जाती है, तो शायद आपके साथ यही होता है। तो डेस्टिनी आपको भी अभी कुछ चीज़ों के बारे में नहीं बता रहे हैं, कुछ चीज़ें आपकी भी ऐसी है जो मैंने कहा ना ये काम किस तरीके से बनेगा वो तरीका भी अभी आपको दूर दूर तक समझ में नहीं आएगा गाइस। लेकिन समय आने पर कहता है ना चीज़ें खुद ब खुद अनफोल्ड हो जाएगी, खुद ब खुद ओपन हो जाएगी, ताकि आप भी अपनी खुशी के ज़रिए और लोगों को ना बताओ। कभी-कभी कुछ चीज़ों का हिडन होना, छुपा हुआ रहना एक समय तक में बहुत ज़रूरी होता है। और ये जो भी काम आपका है ना, ये जस्टिस जो भी है, या जस्टिस के बारे में भी हो सकता है कि सोच रहे हो कि मैम इतना दिल दुखा हुआ है, इतना लाइफ का हिस्सा ख़त्म हो गया, हम्म, मतलब खुशी के पल नहीं चाहिए। जस्टिस का वेट करो गाइस, और वेट भी नहीं कह सकते, वेट भी नहीं कह सकते गाइस। कह रही हो ना सात आठ महीने इनफ है। इसमें इतना बड़ा शानदार, इतना बड़ा कहता है ना धमाकेदार जस्टिस, कोई आपका डिवाइन टाइम आप देख लोगे, क्योंकि आपकी लाइफ में मालिक की स्ट्रेटजी इस तरीके से चलेगी। देखना एक बहुत बड़ी विक्ट्री किसी काम में आपको मिलना, मतलब जितना इम्पॉसिबल लग रहा है काम, वो काम डेफिनेटली डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट डेफिनेटली आपका बनेगा, ठीक है ना। क्योंकि जो सच्चे होते हैं, जो मालिक के बताए रास्ते पर चलते हैं, जो अधर्म का साथ नहीं देता ना, हम्म, जो अपने स्वार्थ के लिए दूसरों को हानि नहीं पहुंचाते ना, दूसरों के साथ बुरा नहीं करते, उनके लिए फिटेड चीज़ें आती है, है ना। छल कपटी लोगों के लिए नहीं, जो धोखा देते हैं अपने स्वार्थ के लिए दूसरे लोगों को या छलने की कोशिश करते हैं, ऐसे लोगों के लाइफ में ये चीज़ें नहीं फलती। तभी देख लो, है ना। तो निश्चिंत होकर जियो अपने लाइफ में। कोई गुड न्यूज़ भी हो सकती है, मिल जाए। जस्टिस को लेकर कोई बात सुनने को मिलेगी गाइस आपको। ओके, फिनेंशियल मैटर को लेकर परेशान हो, ये मैम इसमें काम नहीं बन रहा। जो ये बात कही ना, ये आपका कोई पर्सनल मैटर था जिसके बारे में बात कही है। अब बात आ रही है आपके फिनेंशियल मैटर को लेकर कि मैम ये भी दिक्कत चल रही है कि क्या करें। दौड़े दौड़े कोई अपॉर्चुनिटी आ रही है गाइस, फिक्र ही मत करना। अगर इस काम में आपको सपोर्ट की ज़रूरत है, किसी सोलमेट जैसे इंसान की ज़रूरत है, कोई किसी मित्र की ज़रूरत है कि कोई आकर आपको इसमें कोई सपोर्ट कर जाए, आपका साथ दे जाए, आपको गाइडेंस दे जाए, डेफिनेटली ऐसे इंसान की एंट्री आपकी लाइफ में हो रही है। या आपके पैसों को लेकर किसी ने आपके साथ छल कपट किया है, या आपकी पैतृक संपत्ति को लेकर अगर किसी ने आपको छला है, यहाँ पर जस्टिस का कार्ड आया है, यहाँ पर आया है एट ऑफ वैंड्स का कार्ड आया है। डेस्टिनी खुद चाहती है आपके साथ ये न्याय हो जाए, ये आपका हक जो किसी और ने छीनने की कोशिश की, ये हक आपको मिल जाए। बहुत जल्द आपके साथ देखो एक नई शुरुआत हो जाएगी और डेथ वाला पल जो है ना ये आपकी लाइफ से निकल जाएगा। फाइव ऑफ स्वॉर्ड्स, बाधक कितने हैं गाइस आपके लाइफ में, और छुपे हुए शत्रु बहुत है, सच कहूँ मैं। कहीं ना कहीं आपको भी अंदेशा है कि हाँ मैम कुछ लोग तो है, और कुछ लोग समझ में भी आ गए कि कौन है लोग जो कहीं ना कहीं सामने से अच्छा बताते हैं, लेकिन पता है कि ये हमारे काम में बाधा क्रिएट करेंगे। मे भी मुझे ऐसा लगता है गाइस कि किसी इंसान की आपके पर्सनल और प्रोफेशनल दोनों ही मुद्दों को लेकर नज़र रहती है। कोई वाकई में गाइस कुछ लोग कह सकते हैं, दो तीन लोग कह सकते हैं, मतलब आपका भला नहीं चाह चाह सकते गाइस। और ये इस तरीके के लोग हैं जिस जिनकी वजह से मुझे ऐसा लगता है कि जो अभी पहले बताया ना काम की कोई आपका कोई पर्सनल लाइफ को लेकर, उसमें ये भयंकर तरीके की बाधा क्रिएट कर सकते हैं। इस वजह से डेस्टिनी ने आपके लिए स्ट्रेटजी चलाने का प्लानिंग की है कि आपकी लाइफ में कोई स्ट्रेटजी चलाकर ही आपको ये खुशी या आपका ये जो काम है ना ये बनाएंगे, क्योंकि बाधा क्रिएट करने वाले बैठे हैं गाइस। ये मुझे ऐसा लगता है आपकी खुशी को बर्दाश्त नहीं कर सकते, और शायद यही इंसान है जो आपके पर्सनल लाइफ को लेकर भी दुखी है, आपकी सफलता को लेकर भी दुखी है, और कहीं ना कहीं इनका इनकी नज़र आपकी पर्सनल लाइफ पर भी है कि कहीं आपको कोई सुख ना मिल जाए, कहीं आपका कोई काम ना बन जाए। पर इनके सोच विचार करने से कुछ भी नहीं होता। ये चाहे अपनी कितनी भी जी जान लगा ले, लेकिन कितना भी आपका दिल दुखाने की कोशिश कर ले, या इनको लगता है कि इनका समय गंवाने की कोशिश कर ले, एक समय के बाद में इनको क्या कोई खुशी मिलेगी। ये फेटेड है। ये जितना आपके काम में बाधक बनने की कोशिश करेंगे, जितना अवरोध उत्पन्न करने की कोशिश करेंगे, उससे कहीं गुना ज़्यादा लेवल पर आपको वो ब्लेसिंग मिलेगी। तो ये अभी भी दुखी है, ये आगे चलकर भी दुखी रहेंगे। इनको इग्नोर करके लाइफ में आगे बढ़ना गाइस। अगर ऐसे कोई इंसान आपकी लाइफ में है, आपके इर्द गिर्द में है, कोई भी है, पहली बात तो ये कि आपके पैसों को लेकर कोई भी बात उनसे शेयर करने की कोई आवश्यकता नहीं है।
या आपको अगर कोई सफलता मिलती है तो उसके बारे में शेयर करने की कोई आवश्यकता नहीं, या आपका किसी से मन मुटाव है, कोई तकलीफ़ आपकी लाइफ में है, मैं ये भी कहूँगी आपको कि ये भी बात ऐसे इंसान को बताने की ज़रूरत नहीं है, या ऐसे इंसान से कोई भी हेल्प लेने की आवश्यकता नहीं है जहाँ आपको लगता है कि ये इंसान दोहरा पर्सनैलिटी का है, ये कभी भी कोई भी मौके का फ़ायदा उठाने की ताक में रहते हैं। ऐसे इंसान से अपने इस काम को लेकर हेल्प मत लेना, डिवाइन पर बिलीव रखना, क्योंकि अगर उनकी स्ट्रेटजी चल रही है तो ये समझ कर चलो गाइस कि ऐसे लोगों से छुप छुपा कर कोई ब्लेसिंग आपको मिलना या इनका ध्यान डिस्ट्रैक्ट करके, इनका ध्यान भटका कर आपको कोई आ, काम बनवाना या आपको कोई ब्लेसिंग देना, है ना। पैसों पर इनके आपके बहुत नज़र है, ये कमज़ोर करने के ताक में रहते हैं कि पैसों के आधार पर आपको तोड़ दिया जाए, या जिसने भी पैसा छीना है, उधार ले लिया, वापस दिया नहीं है, या किसी ने आपका हक छीनने की कोशिश की है जैसे पैतृक संपत्ति को लेकर, तो वो भी कहता है ना उसके संबंध में भी जस्टिस होता हुआ नजर आ रहा है, है ना। फाइव ऑफ कप्स, काफ़ी कुछ छीना है गाइस ऐसे लोगों ने इस काम के चलते, ना केवल बाधाएं क्रिएट करने की कोशिश की है, चाहे ये पर्सनल लाइफ का मैटर हो, प्रोफेशनल लाइफ का मैटर हो, दोनों मैटर को लेकर बात समझा रही हूँ अब कि ऐसे इंसान ने ये जो कुछ भी लोग हैं ना, देखो मुद्दा क्या हुआ पता है कि ये जो काम आपका है बड़ा अच्छा लेवल का काम है गाइस। ये एक बात कहूँ, ये जब कभी भी काम बनेगा ना आपका, ये सबसे पहले आपके शत्रु शांत होंगे, देखना, ठीक है। दूसरा, आपकी लाइफ में कुछ स्पेशल इतना अच्छा होगा जिसने जिसकी कल्पना शायद आप नहीं कर सकते। ये मैं आपको ये बता दूं कि ये आपके ये जो काम आप करोगे ना, इसका बहुत बड़ा रिवॉर्ड आपको मिलेगा। कोई सीक्रेटली कोई बात आ रही है गाइस जिसे समझाना थोड़ा मुश्किल हो रहा है, है ना। ये काम बनते बनते आपको ये समझ लो ये आशीष या कोई ऐसी दुआएं दे जाएगा कि आपकी लाइफ जो बची हुई है ना वो बहुत सुखद रहेगी, उसे आप निश्चिंत होकर जी पाओगे, आपकी सारी परेशानियां का अंत हो जाएगा। या अभी जो इतनी कहते हैं ना कि तूफान वाली स्थितियां बनी हुई हैं, भूचाल वाली स्थितियां बनी हुई हैं, वो सारी के सारी थम जाएगी। जो डस्ट उड़ी हुई है ना वो सारी की सारी थम जाएगी। हम्म मे बी हो सकता है आपकी या आपके बच्चों के संबंध में शादी को लेकर अगर कोई बात है तो उसमें आपकी इमेज को ख़राब किया जा रहा है, आपको परेशान किया जा रहा है, आपको फिनेंशियल मैटर को लेकर तोड़ा तोड़ने की कोशिश की जा रही है कि इनके पास पैसा नहीं होगा, व्यवस्था ही नहीं होगी, ये क्या किसी के बारे में सोच पाएंगे, ये क्या खुद के बारे में सोच पाएंगे। या ये भी हो सकता है कि आपके कैरियर को लेकर मतलब आप सोच विचार ही नहीं कर पा रहे हो, आपको वो सक्सेस ही नहीं मिल रही है, रोड़े डालने वाले इतने सारे लोग हैं, स्ट्रेस देने वाले इतने सारे लोग हैं, तो क्या तो कैरियर बने और क्या शादी के बारे में सोचे।
ये वाली सिचुएशन। दूसरा, अगर आप बच्चों के बारे में देख रहे हो तब भी आपके साथ यही स्थिति है कि आपकी इमेज को लेकर, आपके बच्चों की इमेज को लेकर, ठीक है, इतनी गलत फहमियाँ या इतनी बुरी बातें बाहर उठना, ताकि मतलब कहता है ना कि आप तक कोई पहुंच ना पाए। बट एक बात कहूँ, किसी की कुछ भी इंटेंशन रही हो गाइस, यहाँ पर क्या पता है कि एक हीरे को आ, वही इंसान अपने पास रखे या उसी इंसान को वो हीरा मिले जिसका वो जिसे वो कदर कर सके। तो मैं तो एक बात कहूँ गाइस कि ये जो कुछ भी परिस्थितियाँ बन रही है ना, ये तो आपके हित में ही काम कर रही है। इनको अभी ऐसा लग रहा है कि ये बहुत कुछ बिगाड़ रहे हैं आपकी लाइफ में, या बहुत कुछ गलत करने की कोशिश कर रहे हैं, या आपका काम में रोड़ा डाल देंगे, आप काम बनने नहीं देंगे, बहुत ज़्यादा आपका समय बर्बाद कर देंगे। पर ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि फेटेड है आपका, तो इनको नहीं पता ना, ये तो आपका फेटेड है गाइस, जहाँ पर आपको पहुँचना है, ये समय इतना तो लगना ही था, है ना, लगना ही था। इनके चाहने ना चाहने से कुछ भी नहीं होता, लेकिन इनका जो व्यवहार है वो तो कुदरत के सामने खुलकर आया ना। जैसे परीक्षा आपकी ली गई गाइस, इसी मुद्दे को लेकर परीक्षा कुछ और लोगों की भी ली, ली गई, आप उस सिचुएशन में खड़े रहे, कुछ लोगों ने ऐसी मुसीबत का या ऐसे बुरे समय का किस तरीके से फ़ायदा उठाने की कोशिश की, वो भी तो व्यवहार मालिक के सामने आया है। तो डरो मत, जो कुछ भी परिस्थितियाँ बनी हुई, चाहे कैसी भी बनी हुई है, आपके हित में काम कर रही है, है ना। भाग्य का, मालिक का साथ देना सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है, और हमें ये पता होना ज़रूरी होता है कि इतनी परेशानियों का सामना करने के बाद में भी मेरा ये काम बनेगा या नहीं, या मैंने सिर्फ ये मुसीबतें ऐसे ही झेली है ना। ये काम बड़े ऊंचे लेवल पर और बड़े अच्छे रूप में सफल होगा, सार्थक होगा, सिद्ध होगा, ये बनकर ही रहेगा काम, ये फेटेड है, ठीक है। निश्चिंत होकर लाइफ में जीना। और ये काम कहूँ ना, जैसे ही बनेगा ना, कहता ना कि कितना सुखद एहसास आपको होगा, कितना कहता ना खुशी के मारे आंसू छलकेंगे। उस टाइम तो मैं भी नहीं कहूँगी आपको कि रोना मत, क्योंकि वो सारी पीड़ा निकाल देगा गाइस। जितने सालों की पीड़ा दिल में, सीने में घुटन भर कर रखे हुए हो ना, वो निकल जाएगी। ये तकलीफ हमेशा के लिए निकल जाएगी। और भी जो मुसीबतें आसपास बनी हुई हैं सारी निकल जानी है। क्या है भाई ऐसा काम डिवाइन, वाकई में कोई बड़ा सीक्रेट काम है जी। पर्पस अगर किसी का बड़ा होता है ना गाइस, आपका भी है, अगर आपकी कोई रेस्पॉन्सिबिलिटी है उनका भी है।
और फिनेंशियल मैटर को लेकर भी कहा है गाइस कि अगर आपकी प्रोफेशनल लाइफ को लेकर दिक्कतें चल रही है तो चिंता ही मत करना, चाहे वो मकान को लेकर हो, चाहे ज़मीन का मुद्दा हो, आपका काम बनकर रहेगा। ये देखो कितने मतलब भर भर कर है गाइस आपकी लाइफ में, हाँ, रोड़ा डालने वाले। तभी देखो डिवाइन ने कहा है कि जस्टिस मैं खुद करूँगा, है ना, मालिक ने यही कहा है कि आपको चिंता मत करना, आप चिंता मत करना। ये इतने दिल दुखाने वाले लोग हैं ना, उनको पता है मालिक से कभी कोई छुपा हुआ नहीं रहता। ये देखो डिवाइन की ब्लेसिंग, प्रोटेक्शन है गाइस। गिव अप मत करना, गिव अप मत करना। कहा ना मंजिल तक पहुंच गए हो, है ना, मंजिल तक पहुंच गए हो। जो बदलाव आप में चाहिए था इस मुद्दे को लेकर, वो बदलाव आ चुका है। कुछ चीज़ों की क्लैरिटी आपको भी चाहिए थी, वो भी मालिक ने आपको दे दी है। समझने की कोशिश करना, मालिक की प्लानिंग पर ट्रस्ट करना। यहाँ पर कहाँ है व्हील ऑफ फॉर्चून, मालिक साथ में, मैं बार बार कह रही हूँ कि जब हमारे हिस हमारे साथ मालिक होते हैं तब डरना नहीं। यहाँ पर देखो, है ना, मुझे लग रहा है किसी की शादी को लेकर ये बात है, चिंता ही मत करना। हाँ, सब कुछ ठीक हो जाना, सब कुछ ठीक हो जाना। इसके अलावा भी अगर कोई काम है आपका, वहाँ पर भी ठीक हो जाना। एक मैसेज मुझे और लग रहा है कि अगर आपने साझेदारी में किसी के साथ काम किया है और वहाँ पर किसी ने आपका आपके साथ छल करने की कोशिश की है, वहाँ पर भी आपके साथ जस्टिस होगा गाइस। ये देखो, हम्म, ये जो भी काम है ना, धीरे धीरे बनना स्टार्ट हो चुका है। शायद आपको आभास नहीं होगा, ये काम बनना स्टार्ट हो चुका है और बहुत जल्द ये बन भी जाएगा पूरी तरीके से। इस वजह से कहा है गिव अप मत करना, अपने फोकस पर, अपने टारगेट पर फोकस किए हुए रखना। एक नई शुरुआत डेफिनेटली मालिक के ब्लेसिंग के साथ आपका इंतज़ार कर रही है। ये है डेस्टिनी, ये है मंजिल। इस वजह से कहा ना कि बिल्कुल मंजिल के बहुत करीब हो। ये कार्ड आते ही पता है, ये एट ऑफ वैंड्स का कार्ड ये शीघ्र अति शीघ्र किसी काम के बनने की संभावना के बारे में बताता है। और ये आकर एक कंफर्मेशन दे गया। ये जस्टिस का बात पहले से ही इशारा कर देता ना बेटा जस्टिस आने होने वाला है, तो गिव अप मत करना, थकना मत, रुकना मत, चाहे धीरे धीरे काम बने, काम बन जाएगा, है ना। कुछ एंजल्स गाइडेंस लूँ मैं आपके लिए। ओके, ट्रस्ट, ये देखो, बिलीव करो मालिक पर, है ना। वो सपोर्ट किए हुए है, वो सुरक्षित किए हुए है आपको। जीसस भी साथ है, मालिक साथ है, यूनिवर्स साथ में है, एंजल साथ में है। बहुत सारे एंजल्स नंबर नज़र आना। यहाँ पर देखो कस्तूरी मृग, आप में खुद में वो एनर्जी है गाइस कि ये काम आपके द्वारा ही बनना था, इस वजह से आपको भी रेडी किया गया इस काम को कर, आप कर सको इसके लिए। तो यहाँ यही कहा जा रहा है, ट्रस्ट रखना मालिक पर, जो भी काम है आपका बन जाएगा। और जो भी मालिक से हेल्प चाहिए ना, जो भी दिल डरा हुआ दुखा हुआ है कि मालिक कैसे भी करके मुझे एक तसल्ली दे दो, सांत्वना दे दो, है ना, मुझे समझ में आ जाए। जो भी क्वेश्चन है मालिक से कहो, आपको मिल जाएगा। देखो जस्टिस के ऊपर है फॉरगिवनेस, जिसने जो कुछ भी किया है इनके बारे में सब मालिक को पता है। आप तो निश्चिंत होकर लाइफ में आगे बढ़ो, इनका कर्मा इनकी तरफ घूम कर जाएगा, ठीक है। फॉरगिव करो, बदला लेने के बारे में मत सोचना। Get more information. Abundance, okay. देखो यहाँ पर आया है फिनेंशियल तौर पर लेकर या पैसों को लेकर कोई लॉस आपको हुआ और यहाँ पर कहा जा रहा है उस लॉस की क्षतिपूर्ति आपकी हो जाएगी। देखो भर भर कर पैसा आएगा। यहाँ पर जस्टिस का कार्ड आया है, ठीक है। तो परेशान मत हो, हो सकता है कुछ चीज़ें आपको एंजल नंबर के द्वारा आ, समझाई जा रही है, लेकिन उसके बारे में आपको जानकारी नहीं है, तो मन में डर लग रहा है, चिंता हो रही है। तो कहाँ जा रहा है, गेट मोर इन्फॉर्मेशन, उसके बारे में और ज़्यादा जानकारी लेने की कोशिश करो ताकि आपको पता चले कि एंजल्स नंबर हमें क्या कह रहे हैं। अबंडेंस के बारे में बात कर रहे हैं, प्रॉस्पेरिटी के बारे में बात कर रहे हैं, है ना। देखो within the next few months, ठीक है, कहा ना सात हफ्तों में या आठ हफ्तों में आपका ये जो भी काम लग रहा है ना, मालिक की ब्लेसिंग ऐसी ऐसी मिलेगी, आशीष ऐसी मिलेगी आपको कि आपको वो काम बन जाना है। Not the right time. Positive रहना, बस सकारात्मक रहना। हेल्पफुल लोग भी मिल जाएंगे इस काम में जो आपकी मदद कर सके, ठीक है ना जी। तो इस रीडिंग में जो भी पॉजिटिव एनर्जी आई है उसको एक्सेप्ट करना, क्लेम करना, यूनिवर्स से यही प्रे करना कि मालिक ये हमारा जो भी काम है वो जल्द से जल्द बन जाए, हमें कोई परेशान ना करे, हमारे काम में कोई बाधा क्रिएट ना करे, आपकी स्ट्रेटजी हमारी लाइफ में चले, हमें अबंडेंस मिले, ब्रेक थ्रू मिले और आपका प्यार और आपकी ब्लेसिंग हम पर अनंत काल तक बनी रहे, ठीक है ना जी। तो गाइस ये थी आज की रीडिंग, आई होप आपको पसंद आई है। अगर आपको पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को कमेंट लाइक शेयर कीजिए। मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए बाय।